दोस्तों अभी आप सामने देख रहे हैं इंडिया की हीरो की ओर से सबसे पॉपुलर कम्यूटर सेगमेंट की बाइक, जिसे कि क्या है सबसे ज़्यादा लोग पसंद करते हैं अपने डेली यूज़ के लिए। और हीरो जाना जाता है अपनी लो मेंटेनेंस, और स्प्लेंडर है तो आपको माइलेज तो अच्छा मिल ही जाएगा। तो ये है नई स्प्लेंडर प्लस एक्सट्रैक्ट। अब इसमें कुछ चेंजेस जो है आपको देखने को मिलेंगे जो कि हीरो ने किए हैं। क्या क्या चेंजेस है वो उसे की अभी हम बात करेंगे। सबसे पहले जो है वैसी की वैसी, जैसा कि आपको जो है आज से 10 से 15 साल पहले जो है हीरो स्प्लेंडर प्लस देखने को मिलती थी वैसी मिलेगी ये। अब आपको जो चेंजेस हैं वो मैं आपको बताता हूँ क्या क्या चेंजेस मिलेंगे। तो एक्स शोरूम प्राइसिंग जो है सेवेंटी थ्री थाउजेंड की इसकी रहती है और ऑन रोड नाइन्टी थाउजेंड की आप मान के चलिए। और जो ये चेंज है ये आप देख रहे हैं ना, ये डी आर एल्स, ये कट सेक्शन आपको यहाँ पर डी आर एल्स का आप यहाँ पर दे दिया जो कि पहले नहीं आता था। इस तरह का ये जो है अगर आप जलाते हैं तो एलईडी डीआरएल्स ऊपर रहता है और यहाँ पे जो है इस तरह का जो है रेक्टेंगुलर शेप में नीचे अब भी जो है हेडलैम्प ये हेलोजन ही रहने वाली हैं। और जो इंडिकेटर्स हैं, इंडिकेटर्स आपको जो है वही रेक्टेंगुलर शेप में आपको हेलोजन ही मिलने वाले हैं। तो एक जो चेंजेस है कह सकते हैं ये जो ऊपर जो आपने देखा डीआरएल्स एड ऑन हो चुकी है, तो मतलब थोड़े एक्सट्रैक्ट में कुछ चेंजेस जो है कि आपको देखने को मिले, ये आपको देखने को मिला एक चेंज। और बाकी सस्पेंशन वही रहता है आपको। इसमें फ्रंट में जो है टेलीस्कोपिक सस्पेंशन यहाँ पे मिलेंगे ही मिलेंगे। और जो फ्रंट में आपको कास्ट एलॉय व्हील्स मिल जाता है, रिफ्लेक्टर्स प्रॉपर दिए गए हैं। टायर प्रोफाइल जो फ्रंट की रहती है एट्टी हंड्रेड आर एटीन की, एटीन इंच का जो है आपको ट्यूबलेस सी एट का टायर मिलता है। फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स नहीं मिलती, इसमें ड्रम ब्रेक ही मिलेंगी वन थर्टी एम एम की। और ये इसका जो है पूरा इंजन सेक्शन, और इंजन सेक्शन पूरा ब्लैकआउट मिलेगा। और जो इसमें आपको जो है इंजन मिलता है वो 97.2 सीसी का आपको जो है single cylinder four stroke engine मिलेगा, जो कि 8.02 एनएम का जो टॉर्क प्रोड्यूस करता है और एट जो है B H A P S की पावर ये जो प्रोड्यूस करेगा। तो मतलब जिस हिसाब से जो ये जिस सीसी का इंजन है उस सीसी में जो है ये डेली यूज़ के लिए सबसे बेस्ट बाइक रहती है। ज़्यादातर लोग इसी को ही लेते हैं जिनका डेली का, का जो है यहाँ पर काम होता है। और साथ ही साथ यहाँ से पीछे अगर आप आते हैं तो पीछे आपको जो है यहाँ पर वही आर एटीन का जो है सी एट का आपको यहाँ पे जो है ट्यूबलेस टायर मिलेगा। पीछे जो टेल लैंप है वो आपको एज अ हेलोजन में ही मिलने वाली है और इंडिकेटर्स भी आपको फ्लेक्सिबल टाइप एज अ हेलोजन में ही मिलेंगे। तो मतलब ऐसा डिज़ाइन में अगर आप देखें तो वही आपको जो है जो चौदह से पंद्रह साल पहले का डिज़ाइन जो आता था वैसी मिलेगा। पीछे आप ग्रैब हैंडल देख रहे हैं पूरा स्टील का, एकदम लोहे का इतना बड़ा सा मिलता है ये। और जो सीटें आप देख रहे हैं, सीटें आपको कुछ ऐसी मिलेंगी, थोड़ा आपको मैट फिनिश में आपको रेड स्टिचिंग के साथ में मिलती है। साथ ही साथ इस तरीके का पूरा ये कुछ रहता है। और आपको जो है माइलेज अच्छा खासा अगर आप डेली यूज़ करते हैं तो साठ से पैंसठ का जो इसमें माइलेज है वो भी आराम से जो इसमें देखने को मिलेगा। अब जो अगला चेंजेस है वो है इसका मीटर। पहले जो एनालॉग मीटर आता था इसका, वो अब कन्वर्ट हो चुका है फुली डिजिटल मीटर में। चाबी अब भी वैसी की वैसी ही रहेगी जो कि आप ये देख रहे हैं, इस तरह की चाबी रहती है ये। अब इसे जैसी ऑन करेंगे तो ये रहता है पूरा डिजिटल टाइप में निगेटिव टाइप जो बैकग्राउंड की लाइट है वो ऑरेंज में मिलती है और एज अ निगेटिव टाइप का जो है ये डिजिटल फुली जो है ये आपको जो है मीटर कंसोल मिल रहा है। तो ये जो है दूसरा बड़ा चेंजेस ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ में आ चुका है ये। हीरो का जो है आप ऐप जो है अभी कौन सा ऐप डाउनलोड करना है वो मैं बता दूंगा। यहाँ से आप ट्रिप पे ट्रिप भी ये सारी कुछ जो फंक्शन चेंज करेंगे, न्यूट्रल का और फ्यूल का और इंजन मेल फंक्शन लाइट आपको यहाँ पे मिलेंगी और साइड स्टैंड का जो है इंडिकेशन यहाँ पे आपको प्रॉपर दिखाया जा रहा है। और जो है यहाँ पर जो आप देखेंगे लेफ्ट साइड में आपको यूएसबी का पोर्ट है, अगर आपको कुछ चार्ज करना हो तो यहाँ से आप ईजिली जो है यहाँ पे जो है वायर लगा के भी अपने गैजेट्स जो भी हैं गोप्रो वगैरह फ़ोन वोन यहाँ से आप जो है ईजिली चार्ज कर पाएंगे। तो ये था दोस्तों ये जो सबसे बड़ा चेंजेस तो यही था मीटर में। बाकी जो अगर आप देखें साइड स्टैंड अगर मैं लगा दूंगा यहाँ पे इंडिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा, साइड स्टैंड यहाँ पे लग चुका है। तो इस तरीके से आपको ये साइड सारे इंडिकेशन यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ये आपको हॉर्न का, ये इंडिकेटर्स का और लो बीम हाई बीम के लिए यहाँ पे लेफ्ट साइड में स्विच दिए गए हैं। बाकी ये I three S on off करने का और बाकी नीचे इसका सेल्फ का यहाँ पे रहता है। और सेल्फ अगर आप जैसी अगर आप क्विक स्टार्ट है, एकदम एकदम फटाक से स्टार्ट हो जाती है और साउंड आप सुन सकते हैं जो है यहाँ पर। जब से जो है बी एस सिक्स इंजन हुए हैं तो थोड़े रिफाइन हो चुके हैं, क्योंकि जो है F I technology, fuel injection technology आ गई है, कार्बोरेटर जो है यहाँ पर रिप्लेस करके एफ आई इंजन हो गए हैं, तो थोड़े कह सकते हैं रिफाइंड और थोड़ा माइलेज भी आप जहाँ ज़्यादा मिलता है आप जो है बाइकों में एफ आई इंजन में। और बाकी स्प्लेंडर तो आप जानते ही हैं कितनी पॉपुलर रहती है यहाँ पर। तो एक सबसे बड़ा चेंजेस तो आपने देख लिया। तो यहाँ पर जो है अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे जो है आपको ब्लूटूथ से जो है इसे आप कनेक्ट करके यहाँ पे हीरो राइड गाइड करके जो यहाँ पर जो ऐप आता है इसको जो है डाउनलोड करके जो है आप जो है इसे कनेक्ट कर सकते हैं अपने फ़ोन से, और जितने भी कॉल एसएमएस अलर्ट हैं ये सारे जो है स्क्रीन पे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये थी इंडिया की कहें हीरो की ओर से सबसे पॉपुलर कम्यूटर सेगमेंट की जो है डेली यूज के लिए जो है सबसे ज़्यादा जो लोग इसे लेते हैं, जो जिनका जो है ऑफिस या फिर स्कूल जाना हो डेली जो है अपने घर के काम करने के लिए एक कह सकते हैं एक ऐसी बाइक जो कि आप जिसे लेंगे जिसका आफ्टर सेल्स एंड सर्विस वो आपको जो है बिल्कुल भी मतलब ज़्यादा कॉस्ट की नहीं मिलने वाली, क्योंकि आसानी से जो इसके स्पेयर पार्ट हैं काफ़ी सस्ते आपको मिल जाते हैं, जेन्युइन स्पेयर पार्ट जो कि हीरो की ओर से। तो ये थी दोस्तों हीरो की स्प्लेंडर प्लस एक्सट्रैक्ट, जो कि थोड़े बहुत चेंजेस जैसे कि डीआरएल्स आगे आगे और जो है अब फुली एलईडी आपको मीटर कंसोल मिल चुका है ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ में। तो ये थी कुछ जो है इसमें चेंजेस। बाकी प्राइस मैंने बता दिया है, ज़्यादा कुछ बड़े नहीं है प्राइस। ऑन रोड जो है ये आपको 89,000 या जो है 90,000 की जो है ऑन रोड जो है यहाँ पे देखने को रुद्रपुर में मिल जाएगी। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आई लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना। मिलते हैं एक और ऐसी नई वीडियो के साथ में।